एनडीए में शामिल पार्टी बीजेपी एक के एक विधायक haribhushan thakur का आज बयान आया, जिसके बाद Bihar की सियासत एक बार फिर से तेज हो गई। haribhushan thakur ने कहा कि Bihar के तमाम मस्जिद और मदरसों को बंद कर देना चाहिए, क्योंकि बीते दिन जो बांका में मदरसे के अंदर ब्लास्ट हुआ, जिसके बाद बीजेपी कहीं ना कहीं आक्रामक मूड में दिखी और ये बयान अब सामने आ गए। हमारे साथ सीपीएम से विधायक सत्येंद्र यादव हैं, इनसे बात करते हैं। क्या लगता है सर, बीजेपी की तरफ से ये बयान सामने आ रहे हैं कि Bihar के अंदर जितने जो मस्जिद और मदरसा उसको बंद कर देना चाहिए, कितना सही मानते हैं?
भारतीय जनता पार्टी की सरकार Bihar के अंदर है और कोरोना काल के दरमियान जितनी मौतें हुई है और मौत को छुपाने का जो खेल चल रहा है उसके लेकर Bihar की जनता में और सियासत गलियारे में गर्मी है और उसकी नजाकत नजाकत को भांपते हुए भारतीय जनता पार्टी के लोग मुद्दों को डाइवर्ट करने के लिए इस तरह के बयान देते रहे हैं, आगे भी देंगे, पहले भी दिए हैं। और haribhushan thakur जी ने जो बयान दिया है इसी के परिप्रेक्ष्य में जो है स्ट्रेटजी प्लान है कि बहस सरकार की विफलता के तरफ ना होकर बहस जो है धार्मिक ध्रुवीकरण के तरफ हो। तो मैं सीधे-सीधे मानता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के पास Bihar के विकास करने का, Bihar के स्वास्थ्य व्यवस्था को ठीक करने का, Bihar के नौजवानों को रोजगार देने का, आसन बाढ़ के खतरे से निपटने का कोई प्री प्लान नहीं है। इसलिए एक षड्यंत्र और एक रणनीति के तहत इस तरह के भारतीय जनता पार्टी के लोग स्टेटमेंट्स देते हैं। दूसरी बात, मदरसे, मस्जिद, मंदिर, संस्कृत विद्यालयों में कोई आतंकवादी पैदा नहीं होता। आतंकवादी अपराधी आपके घर में पैदा होता है, हमारे घर में पैदा है, कहीं भी हो सकता है। और किसी घटना से किसी मजहब को जोड़ना ये फालतू की बात है। और हरिभूषण जैसे लोगों की राजनीति ही ये जो है घटिया मानसिकता पर आधारित है, तो उस पर ज़्यादा कमेंट नहीं किया जा सकता।
नहीं, क्योंकि बीजेपी के तरफ से जब बयान आया तो जेडीयू भी पलटवार हो गई है। जेडीयू के एक नेता ने कह दिया है कि ऐसे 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 मानसिकता वाले लोगों को काके भेजेगा जेडीयू। जेडीयू की तरफ से आया बयान।
ये भारतीय जनता पार्टी और जदयू के बीच नूरा कुश्ती के खेल आप देख रहे हैं। टूना पांडे जी का बयान, हरिभूषण जी के बयान, फिर भारतीय जनता पार्टी के लोग पर बयान, फिर जदयू के लोग के बयान।
और संजय जायसवाल ने भी कहा उत्पीड़न के मामले में कि Bihar में उत्पीड़न एनडीए के सरकार ने बढ़ा, दलित उत्पीड़न
बिल्कुल बढ़ा है। एनडीए की सरकार पूरी तौर पर फेल है। गांव में अपराध हो रहे हैं, सामंती शक्तियां पुनर्स्थापित होकर दलितों पर हमले कर रही है। ये कोई नई घटनाएं नहीं, बड़ी तेजी से दलितों पर अत्याचार बढ़ रहे हैं, अत्या-, उत्पीड़न की घटनाएं बढ़ रही है। सरकार कार्रवाई करने में विफल है।
और ये भारतीय जनता पार्टी जदयू जो नूरा कुश्ती कर रही है, Bihar की जनता समझती है कि ये एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, फिर Bihar की जनता के माइंड डाइवर्सन का खेल हो रहा है, Bihar में वास्तविक कोई काम नहीं हो रहा है।
इस तरह के बयान आ रहे हैं, आपको क्या लगता है, आखिरी सवाल लेंगे, क्या बीजेपी और जेडीयू के बीच सब ठीक है या नहीं, क्योंकि ऐसे ऐसे बयान लगातार आ रहे हैं।
बीजेपी और जदयू के बीच सब कुछ ठीक नहीं है, ये बात जाहिर सी बात है, लेकिन मजबूरी की दोस्ती है, सहूलियत होगी तो दोस्ती टूट भी जाएगी, लेकिन अभी मजबूरी बनी हुई है, इसलिए हम समझते हैं ये उनके अंदर जो आंतरिक विरोध है, उस आंतरिक विरोध के मातहत इस तरह के बयान दिए जा रहे हैं।
बिल्कुल, सत्येंद्र यादव थे, सीपीएम से विधायक है और कह रहे हैं कि मजबूरी की दोस्ती है, बीजेपी और जेडीयू के बीच कुछ ठीक नहीं चल रहा है, क्योंकि पहले याद कीजिए बीजेपी एमएलसी टुन्ना जी पांडे का वो बयान, फिर संजय जायसवाल का बयान कि दलित उत्पीड़न एनडीए की सरकार में बढ़ा है। अब एक बार फिर से बचौल से विधायक और बीजेपी से आते हैं वो haribhushan thakur. ये तमाम बयान के बाद कयासों का बाजार गर्म हो गया है। अब देखने वाली बात होगी कि क्या कुछ आगे भी निकल के आता है और क्या और भी बयान सामने आते हैं या नहीं। अब बने रहे First Bihar Jharkhand के साथ, अपने सहयोगी शेखर घोष के साथ अश्मित सिन्हा, First Bihar Jharkhand, पटना।